नमस्कार, मैं हूं ब्रिजेश और आपके लिए लेकर के आया हूं बिग बॉस का एक खास अपडेट। Bigg Boss 16 में सच्चाई की मूरत प्रियंका चाहर चौधरी, जो घर के लगभग हर मुद्दे में अपनी टांग अड़ाती हैं और उस टॉपिक को अपना टॉपिक बना लेती हैं, यानी सारी लाइमलाइट अपनी तरफ खींच लेती है। उनकी ये बात शुरुआती हफ्ते तक तो ठीक लगी, लेकिन अब दर्शक इससे काफ़ी इरिटेट हो चुके हैं। घर वाले ने तो उनका नाम भी अब भोंपू रख दिया है। खैर, अब बात करते हैं उनकी जिस पर प्रियंका को बहुत गर्व है। वो डंके के चोट पर कहती हैं कि वो हमेशा सही का स्टैंड लेती हैं। जब सुम्बुल तौकीर के लिए साजिद खान ने 25 लाख रुपए कुर्बान कर दिए थे, तब वो आग बबूला हो गई थी। लेकिन फिर जब शालीन ने भी टीना के लिए ऐसा किया तो उनके सुर कुछ बदले हुए नजर आए। अब तो उन्होंने गजबी ढा दिया है। उन्होंने खुद वो 25 लाख रुपए वापस पाने का मौका गंवा दिया है, वो भी अपने दोस्त अंकित गुप्ता के लिए। अब मिली जानकारी के मुताबिक नॉमिनेशन टास्क में ज़्यादातर घर वालों ने अंकित गुप्ता का नाम लिया और नॉमिनेट हो गए। इसके बाद बिग बॉस ने अपना गेम खेला। उन्होंने प्रियंका चाहर चौधरी को अंकित को बचाने का एक मौका दिया, लेकिन इसके लिए चुकानी पड़ी एक भारी कीमत, वो भी घर वालों के एक्सपेंस पर। जी हाँ, बिग बॉस ने प्रियंका के सामने दो ऑप्शन रखे, एक तरफ अंकित को नॉमिनेशन से बचाने तो दूसरी तरफ 25 लाख रुपए वापस पाने का मौका। प्रियंका ने 25 लाख रुपए की बजाय अंकित को चुना। अब ये देखना होगा कि अब प्रियंका चाहर चौधरी घर वालों से अपनी सफाई में क्या करेंगी, क्योंकि घर में एक बार फिर से बवाल मचेगा, क्योंकि ये 25 लाख रुपए विनर की प्राइज मनी में से हैं। खैर, नॉमिनेशन की बात करें तो खबर है कि इस वीक सृजिता डे, Vikas Mankktala और अंकित गुप्ता नॉमिनेटेड हैं। फिर MC Stan ने विशेष अधिकार का इस्तेमाल करते हुए टीना दत्ता को भी नॉमिनेट कर दिया है। इसके बाद प्रियंका ने अंकित को बचा लिया। इस वजह से सृजिता, विकास और टीना पर बेघर होने की तलवार लटक रही है। वहीं अब बीते एपिसोड की बात करें तो घर में कैप्टनसी टास्क हुआ था। इस हफ्ते भी तीन कैप्टन मिलकर घर चला रहे हैं। पहले सौंदर्य शर्मा और Vikas Mankktala कैप्टन थे, लेकिन बिग बॉस ने विकास को फायर कर दिया। इसके बाद सौंदर्या ने MC Stan और सृजिता डे को कैप्टन बनाया है। प्रियंका चाहर चौधरी ने जिस तरह से 25 लाख की मनी को ठुकरा करके अंकित गुप्ता को बचाया है, इस पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। और ऐसे ही बिग बॉस के अपडेट के लिए आप देखते रहिए हमारा ये चैनल। नमस्कार।